Hello everyone, welcome to Spandan's cake world. Friends, चलिए आज बनाते हैं दो किलो में फर्स्ट birthday cake और साथ ही घर में बैठकर Home Bakery Business बढ़ाने की कुछ आसान ट्रिक्स भी बताऊंगी। और ये केक में बहुत कुछ नया है जो मैं कभी नहीं की थी। तो ये दो किलो केक बनने वाला है टू टीयर में, पाइनएप्पल फ्लेवर में। स्पंज हमने बनाया है होममेड वैनिला प्रीमिक्स में। मैंने इसमें थोड़ा सा पाइनएप्पल इमोलोशन और थोड़ा सा येलो कलर यूज करके ये स्पंज को बेक किया है। स्पंज की प्रिपरेशन के लिए मैंने ये बड़ी वाली केक को 8 इंच के मोल्ड पे बेक किया है, साढ़े पाँच सौ ग्राम प्रीमिक्स है। और जो छोटा वाला स्पंज है उसे मैंने 5 इंच के मोल्ड पे बेक किया है, ढाई सौ ग्राम प्रीमिक्स से। छोटा वाला स्पंज वैनिला स्पंज है, उसमें कोई इमोलोशन या कोई भी कलर ऐड नहीं किया है मैंने, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मेरे जो कस्टमर को एक ही केक में दो टाइप का स्पंज टेस्ट करने को मिले और मुझे भी फीडबैक मिले कि कौन सा स्पंज ज़्यादा टेस्ट है, ज़्यादा अच्छा है। फ्रेंड्स, हमारा जो टू टीयर का केक होता है ना, उस दोनों टीयर में टू इंचेस का अगर गैप रहे तो परफेक्ट होता है, लेकिन मुझे थोड़ा सा गैप चाहिए था, ज़्यादा गैप चाहिए था दोनों टीयर में, इसलिए मैंने एट इंच और फाइव इंचेस के मोल्ड को यूज किया है। आप चाहो तो एट इंच मोल्ड के साथ सिक्स इंच ले सकते हो। तो आप देख सकते हो कितना सुपर सॉफ्ट स्पंज हमारा बेक हुआ है। ये केक का ऑर्डर मुझे दो दिन पहले से ही मिला था। ये कस्टमर एक बार मुझसे दो किलो का Pineapple cake उनके एंगेजमेंट के लिए लिए थे। उस केक का वीडियो भी आप सबके साथ मेरे इस चैनल पे मैंने शेयर किया था। तो उनके एंगेजमेंट का जो केक था उनको बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगा था, बहुत ही अच्छा लगा था, इसलिए इस बार फिर से वही Pineapple cake उनको चाहिए उनके बेटे के फर्स्ट बर्थडे के लिए। जब कस्टमर फ्रेंड्स बोलते हैं कि केक आपका बहुत ही टेस्टी है तो दिल को बहुत ही खुशी मिलती है। उसी खुशी से पैसा कितना मिला ये मैटर नहीं करता है, बस अपने कस्टमर को और अच्छा केक बना के दूं ये इम्पोर्टेंट है मेरे लिए। इसलिए और ज़्यादा टेस्ट के लिए मैंने पहली बार फिलिंग में पाइनएप्पल क्रॉस के साथ पाइनएप्पल का ये फिलिंग ऐड किया है। तो यहाँ पे दो किलो केक के लिए टेन इंचेस का एमडीएफ बोर्ड लिया है। यहाँ पे मैंने ड्रम बोर्ड यूज़ नहीं किया है क्योंकि सस्ते में अच्छा टेस्ट का केक दे रही हूँ तो बोर्ड और बॉक्स में थोड़ी सी एडजस्ट करनी पड़ती है, क्योंकि बोर्ड और बॉक्स थोड़ी ना कोई खाता है, लेकिन केक टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। और ये केक भी हमारे गांव का ही था, ज़्यादा दूर नहीं जाने वाला था।
तो आप पास में जाने वाले केक के लिए कोई भी बोर्ड यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका केक दो ढाई किलो से ज़्यादा वेट का है तो आप ड्रम बोर्ड यूज कीजिएगा। तो वन बाय वन ये केक को मैंने लेयरिंग कर लिया है, क्रम कोट कर लिया है। जो मेरे केक दोनों स्पंज है वो दोनों ही पाइनएप्पल फ्लेवर का है, तो मैं सिर्फ यहाँ पर एक ही स्पंज को क्रम कोट करके फिनिशिंग करके दिखा रही हूँ। एक टीयर का फिलिंग दिखाया और ये टॉप लेयर का केक का फिनिशिंग दिखा रही हूँ। अब मैं ये केक को फिनिशिंग करने के लिए रॉयल ब्लू कलर की क्रीम बनाई है। बेबी बॉय का बर्थडे था तो ज़्यादातर कस्टमर बॉय बर्थडे के लिए ब्लू कलर ही पसंद करते हैं, इसलिए एक टीयर ब्लू और एक टीयर व्हाइट पे बनाया ये डिजाइन। कस्टमर का कोई डिमांड डिजाइन पे नहीं था, डिजाइन वो मेरे ऊपर छोड़ दिए थे, उनको सिर्फ एक वान ही चाहिए था जो फर्स्ट बर्थडे के लिए, इसलिए मैं जितना हो सके ये डिजाइन सिंपल ही बनाया है। सिंपल डिजाइन क्या होता है कि बनने में इजी होता है, कम टाइम भी लगता है और देखने में सुंदर भी लगता है। इसलिए जब डिजाइन पे कोई डिमांड नहीं रहता है तो सिंपल से सिंपल डिजाइन बना के देती हूँ। दोनों केक को दो कलर में, एक वाइट और एक ब्लू में फिनिशिंग करके फ्रिज में स्टोर कर लिया। फिर यहाँ पर मुझे एक वन बनाना था, जो वन नंबर का चॉकलेट मोल्ड है वो मेरे पास नहीं था, तो वाइट पेपर में पहले एक वन नंबर को ड्रॉ कर लिया, देन उसके ऊपर एक थिक वाला पॉली बैग रख के वाइट चॉकलेट को मेल्ट करके पाइपिंग बैग की हेल्प से ड्रॉ वाले जो वन नंबर के ऊपर चॉकलेट को डाल के पैलेट नाइफ की हेल्प से अच्छे से स्प्रेड किया। देन उसके ऊपर मल्टी कलर की जो छोटे-छोटे स्प्रिंकल्स आते हैं उसको डाल के एक वन नंबर का कलरफुल टॉपर बनाया। इसे पहली बार ट्राई किया था, फंडेंट पे वन बनाई थी लेकिन चॉकलेट पे कभी नहीं बनाई थी। और भी कुछ है इस केक में जो पहली बार बना है, आगे वीडियो में ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, ये कस्टमर दोबारा मेरे पास केक लेने आए और मुझे ज़्यादा ऑर्डर मिले, यही सोच रखकर ये केक को फिलिंग से लेकर डिजाइन तक बहुत कुछ यूज किया है जो इस केक की प्राइस पे नहीं था। इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी कोई लॉस हुआ है, मेरी कोई भी लॉस नहीं हुआ है इस केक में। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप भी ऐसे करें, ज़्यादा ऑर्डर ऐसे ही छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखने से मिल ही जाता है। ये केक एक पार्टी पे जा रहा था, अगर केक का टेस्ट अच्छा रहेगा तो आपको उसी पार्टी के थ्रू और ज़्यादा बहुत सारा ऑर्डर आपको मिल ही जाएगा।
ये चॉकलेट जो वन नंबर का चॉकलेट बनाया था, इसको कुछ ही देर के लिए फ्रिज में रखने से ये अच्छे से सेट हो गया है। अब ये वन नंबर को केक में इंसर्ट करने के लिए एक टूथपिक चाहिए, तो टूथपिक को ऐसे वन नंबर के बैक साइड में चॉकलेट की हेल्प से लगा लिया है। अब ये केक के ऊपर हम जो टॉप वाले केक को शिफ्ट करेंगे तो ये जो बॉटम लेयर के केक के बीच में थ्री पेपर स्टिक को दे दी है, फिर इसके बीच में भी एक बाम्बू स्टिक दे दी है। अब टॉप वाले केक को धीरे से उठाकर बॉटम वाले जो बॉटम लेयर के केक के ऊपर धीरे से रख लिया। देन वन एम की नोजल यहाँ पर मैं यूज किया है। वन एम नोजल को पाइपिंग बैग में भर के पाइपिंग बैग की साइड साइड में व्हाइट क्रीम दे दी, फिर बीच में थोड़ी सी ये जो ब्लू कलर की क्रीम भर के ऐसे डबल शेड में ये रोजेट्स बनाई। फिर यहाँ पर ये नूर की 46 नंबर की नोजल से सेम क्रीम को भर के ऐसे स्टार फ्लावर बनाया और उसी नोजल से जो 46 नंबर की नोजल से ये जो केक की बेस पर बॉर्डर बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, ये केक पे पाइनएप्पल फिलिंग एक्स्ट्रा लगा है, व्हाइट चॉकलेट भी लगा है, एक जो नंबर वन नंबर का नंबर और थ्री व्हाइट चॉकलेट से बना हुआ स्टार यहाँ पर मैं लगाऊंगी। ये सारे प्राइस में कस्टमर को चार्ज नहीं किया था। इसका प्राइस मैं कहाँ से कमाया जानते हैं? एक तो ड्रम बोर्ड के जगह एमडीएफ बोर्ड को यूज किया और पैकिंग के लिए दो बॉक्सेस लगता है इस टाइप के जो केक में, लेकिन इसका पैकिंग एक ही बॉक्स में जैसे दिखने में सुंदर लगेगा वैसे ही बना दिया, तो पैकिंग से ही कुछ बचत हो गया। इस तरह से कस्टमर भी खुश और हम भी खुश, क्योंकि कस्टमर को अच्छा केक सस्ते में मिला, अच्छे टेस्ट और अच्छे डिजाइन के साथ। और हमें ये केक का जो कस्टमर वो भी मिलेंगे और उनके साथ ही ये केक के जो टेस्ट के थ्रू और बहुत सारे कस्टमर खुद ही मिल जाएंगे। तो आप भी मेरे जैसे ऐसे ट्राई करिए, हमेशा अपने केक की टेस्ट पे ही ध्यान दीजिएगा। अगर केक का टेस्ट अच्छा रहेगा तो आपका जो बिजनेस बहुत जल्दी ग्रो होगा। देखिएगा कोई नहीं रोक पाएगा आपकी बिजनेस ग्रो होने में। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों टियर में बॉर्डर बनाने के बाद कुछ स्प्रिंकल्स को दोनों केक में ऐसे स्प्रेड कर लिया।
हमेशा कस्टमर को खुश करने के लिए कुछ कुछ नया ट्राई करना पड़ता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया है, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक शेयर ज़रूर कर देना। और अगर वीडियो में आप नए हैं, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। कुछ कलरफुल स्प्रिंकल स्प्रेड करने के बाद फिर ऐसे कुछ स्टार वाले चॉकलेट मोल्ड पे ये स्टार चॉकलेट व्हाइट और ब्लू कलर कॉम्बिनेशन में ये चॉकलेट बनाकर इस केक में प्लेस किया। ये चॉकलेट मोल्ड, ये चॉकलेट डिजाइन भी मैं पहली बार ही यूज किया। फिर हैप्पी बर्थडे का टैग और जो वन नंबर का टॉपर को ऐसे केक के ऊपर प्लेस करके कस्टमर के जो बच्चे का नाम को प्लेस करके ये केक की फाइनल लुक बनाया। जानते हैं फ्रेंड्स, केक्स में थोड़ा सा ज़्यादा वेट भी एक पार्ट है ज़्यादा ऑर्डर का। और यहाँ पर पैकिंग भी देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.